आप हैं सिक्षा सुधार रोजगार के यूटूब चनल पर और मैं हूँ नीरज आज एस्टेट अभ्यार्थियों की बात एस्टेट 2019 दो बड़े केस सिक्षा सुधार रोजगार की तरफ से हुए और पडिक्षा रद हुई पर आपको बता दें कि अभी भी लड़ाई खतम नहीं हुई है इस वीडियो में जो बाते हम उजागर करेंगे ध्यान पुर्वक आप अभ्यार्थि सुनें और आगे की लड़ाई के लिए रन्नीती भी तेज कर दें साथ में हम बात करेंगे एड्मिट कार्ड तुरुटी सुधार की जिन अभ्यार्थियों के एड्मिट कार्ड में किसी वी परकार की तुरुटी थी और वो परेशान थे तुरुटी सुधार को अब वो परिसान नहो हम एस्टेट अभ्यारतियों की ये बड़ी खुसकबरी देना चाहते हैं कि अब तुरूटी सुधार के लिए एड्मिट कार्ड तुरूटी सुधार के लिए BACB को सिक्षा सुधार रोजगार की तरब से अफिसियल एक नोटिस भेजा गया है लीगल नोटिस भेजा गया है जिसमें तुरूटी सुधार के लिए आगया ग्रह किया गया है बड़े कानून विदों से सलाह के बाद ये बड़ी करवाई की गई आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं वो नोटिस जो सिक्षा विभाग BACB पटना को भेजा गया वकील सुरेंदर कुमार सिंग के द्वारा ये भेजा गया है पटना BACB को और अब हम आपको बता दें कि जल्द ही सम्मंद में भी कोई बड़ी सुधार के उमीद है कानुनी कारवाई आगे बढ़ेगी तो एडमिट कारड में भी तुरुटी सुधार होगी ऐसे में इस वीडियो में एक नंबर भी हम आपको देंगे जिस पर अगर आपके एडमिट कारड में किसी भी प्रकार की तुरुटी है जो भी अभियर्थी तुरूटी सुधार को एक चुक है इस वीडियो में एक नंबर है जिस पर आप कॉल करके अपनी समस्या बता सकते हैं जिनके भी एड्मिट कार्ड में कोई भी तुरूटी है वो संपर करें आपको पता है जैसे कि फोटो में नाम में सब्जेक्ट कंबिन में विभिन प्रकार की तुरूटिया हुई है और अब लीगल नोटिस आपके स्क्रीन पर वो लीगल नोटिस है जो सुरेंद्र कुमार्सी अधिवक्ता जो सिक्षा सुधार रोजगार की तरप से सिक्षा सुधार रोजगार की बात को कोट के जरिये पहले भी रख चुके पर हम आपको बता दें कि हम इसमें भी पीछे नहीं रहेंगे पहले भी जब वो केस में थर्ड पाटी के रूप में परजेंट हुए थे उन्हें धूल चाटना परा था और अब फिर से अब वो तीन वकील लेकर आए हैं फिर भी उन्हें धूल चाटना ही होगा यह हम नहीं कह रहे हैं यह भीरतियों ने जो बड़ा केस किया था दो बड़े केस हुए और जो बड़ा फैसला आया है वो आपको हकीकत बया करने के ल करते हैं कि अगर हम मैदान में उतर गए तो इन्हें अच्छा सवक मिल जाएगा पहले भी इन्हें केस में अच्छा सवक मिला है और उससे इन्होंने सवक सीखा नहीं फिर से अब भीरतियों का पैसा बरबात करने को आगे आए हैं इन्हें तो यह करना चाहिए था कि काम करने के लिए आगे बर रहे हैं ऐसे में सिक्छा सुधार रोजगार ने यह निरने लिया है हमारी टीम ने यह बड़ा निरने लिया है कि अब इनके खिलाप हम भी पतना हाई कोट में अपना पक्ष रखेंगे और यह बड़े से बड़े वकील लेकर आए हम हटने वाले नहीं है इन्होंने हमें पार्टी नहीं बनाया जान बूझ कर क्योंकि यह डरते हैं कि सिक्छा सुधार रोजगार की तरब से अगर वकील खड़ा हुआ तो हमें मुखी खानी पड़ेगी पर यह भूल गएं कि जिसतर यह हमारे केस में पार्टी बनकर मुखी खा चुके है अब हम इन्हें फिर से इनी के केस में जाकर और इनको सही सबक सिखाएंगे आप एस्टेट अभ्यरतियों से यह निवेदन है कि अब हमारे साथ फिर से एक बार आपको खड़े होने की जरूरत है क्योंकि तीन बड़े वकील पतना हाई कोट में इन्होंने खड़ा करने की क कोशिस की है और आप अभ्यरति घबराय नहीं मुद्दई लाक बुड़ा चाहे तो क्या होता है वही होता है जो मनजूरे खुदा होता है और खुदा आपके साथ है जैसा कि आपने पहली बार की लड़ाई में हमारा साथ दिया है हम आपसे फिर से उसी साथ की उमीद रख लड़ाई लड़ी और मू की खानी पड़ी नहीं और फिर से हम खड़े होकर अब आमने सामने हैं ऐसे में आप अभ्यरतियों को दुगनी जोज के साथ आगे आना चाहिए आप अभ्यरतियों से निवेदन है जो भी अभ्यरति इस संबन में सिक्चा सुधार रोजगार के स ख़रा होना चाहते हैं उन्हें आज हम आवाहन कर रहे हैं आप अभ्यरतियों से केस को मदद करें क्योंकि पिछले केस में आपने देखा कि कितना खर्च हुआ और सिक्चा सुधार रोजगार ने बहुत कठिन परिश्रम के बाद दो बड़े केस एक PIL और दुसरा डीट प अब आप अभ्यरतियों से निवेदन है कि जब ऐसे लोग तीन बड़े वकील लेकर खड़े हुएं तो आप अभ्यरति अपने हिम्मत के साथ जो आप से बन परता है आप आगे आए हम सिक्चा सुधार रोजगार के तरफ से आप सभी अभ्यरतियों से आवाहन करेंगे जो किया है आपके खिलाब और यह चाहते हैं कि रिजल्ट आ जाए पर हम उस केस में इन्हें फिर से डिफेंड करेंगे जब बीए सीबी पटना ने परिच्छा रद करा दी जब सिंगल बेंच से जज्जमेंट हो गया डवल बेंच में चीप जस्टिस ने फैसला दे दिया तो इससे ये धरासाई होकर गिरेंगे पर इसके लिए आप अभ्यर्तियों का साथ बहुत जरूरी है मैं निरज आप एस्टिट अभ्यर्तियों से ये निवेदन करूंगा कि जिस तरफ पहले आपने साथ दिया एक वार फिर से सिक्छा सुधार रोजगार के साथ आए क्योंकि तीन केस हैं और तीनों में बड़े बड़े वकील रखे गए हैं ऐसे में हमारे तरफ से भी तीन बड़े वकील खड़े होंगे और आप अभ्यर्तियों से निवेदन हैं आपके स्क्रीन पर आर्थिक सा योग के लिए कूछ हम पोर्टल जारी किया हैं जिसमें आप आर्थिक सायोग कर सकते हैं सिक्षा सुधार रोजगार की आप अभ्यरतियों से बड़ी अपील आर्थिक रूप से केस को मजबूत करें एक बार फिर से तीन बड़े केस पटना हाई कोट में और आप अभ्यरतियों को जीत दिलाने के लिए हम फिर से मैधान में, आप सबी अभ्यर्थियों से निवेदन है, इसक 오른के में न ले आप अभ्यर्थी जो भी पुरे भिहार के अरतिसों जिले क्या भ्यर्थी हैं, एक बार आपने सिक्छा सुधार रोजगार को देखा है आप अभ्यर्थियों से एक बार और आगे आने की हम उम्मीद रखते हैं जो भी हो जितना भी हो सहयोग कड़े आर्थिक रूप से केस को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं बड़े बड़े उच्छा धिकारियों के दस्तकत के बाद ये परिक्षा रद हुई थी पर कुछ लोग अब विभिन मुद्दों को लेकर पटना हाई कोर्ट में पहुँचे हैं और उनकी मांग है कि रेजल्ट जारी हो ऐसे में आप अभ्यर्थि जो इस परिक्षा को रद करवाने में हमारे साथ खड़े थे उन अभ्यर्थियों के लिए एक नंबर आपके स्क्रीन पर है आप अभ्यर्थि इस नंबर पर कॉल करके बात भी कर सकते हैं साथ में अगर किनी भाई बहन के एड्मिट कार्ड में किसी परकार की कोई तुरुटी है तो आप तुरुटी सुधार के लिए अब सिक्चा सुधार रोजगार के साथ आ सकते हैं आप सभी भाई बहनों से ये निवेदन करूँगा कि एक बार आपने साथ दिया तो हमने परिक्चा को रद करवाया एक बार और आप साथ दे और इन तीन केसों में भी आप भी पुर्जोर तरीके से खड़े हो और एक बार तो ये धूल चाट चुके हैं दुबारा इनको धूल चटाएं सिक्चा सुधार रोजगार आपके साथ है और हर कदम आपको भी हमारे साथ रहना चाहिए एस्टेट पीरित अभ्यर्थी जो अभी तक सोय हैं और उन्होंने कभी कोई मदद नहीं किया आप देख सकते हैं कि हमने बड़ी जीत दर्ज की और आप अभ्यर्थी अब तो जागो तीन केज पतना हाई कोट में आपके खिलाब दायर किये गए और हम चाहते हैं कि इस केज में हम फिर से उन्हें धूल चटाया और आप अभ्यर्थियों से निवेदन है कि स्क्रीन पर दिये नंबर पर आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं अभ्यर्थियों को एक जूट होना चाहिए तमाम अभ्यर्तियों से हाथ जोड़कर सिक्षा सुधार रोजगार की तरप से मैं निरजे बड़ी अपील कर रहा हूँ धन्यवाद आप सभी का साथ देने के लिए वीडियो देखने के लिए और मैं इसी अपील के साथ इस वीडियो को संपन करूँगा कि आपको साथ आना चाहिए सिक्षा में सुधार हो सभी के पास रोजगार हो इसी नारे के साथ अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे आपके कॉल का इंतजार रहेगा धन्यवाद